बड़वानी अंजड़ में शर्मसार कर देने वाली घटना आई सामने। महिला के साथ दो लोगों ने किया दुष्कर्म। दुष्कर्मी दोनों सगे भाई। अंजड़ थाना अंतर्गत एक महिला के साथ दो भाइयों द्वारा दुष्कर्म का मामला सामने आया है और मामला सिर्फ एक बार का नहीं है। आज से चार महीने पहले तारीख 27 नवंबर को महिला अपने घर वालों के साथ खेत में काम कर रही थी। इस दौरान जब वह खेत से काम कर अपने घर लौट रही थी, तभी अचानक महिला के साथ जोर जबरदस्ती कर खेत में बनी टापरी में उसके साथ दुष्कर्म किया। वहीं चार दिन पहले 10 अप्रैल को रात 10 बजे उसी आरोपी का छोटा भाई महिला के घर में घुसकर चाकू दिखाकर धमकी देकर दुष्कर्म किया, जिसके बाद महिला ने चिल्लाया और परिजनों को घटना बताई, जिसके बाद थाना अंजड़ में आरोपी दिनेश पिता नत्थू बंजारा और नन्नू पिता नत्थू बंजारा पर धारा चार सौ सत्तावन, तीन सौ छिहत्तर, पाँच सौ छह, पच्चीस दो भादवी के तहत देर रात अपराध दर्ज किया गया है।
वो खेत से काम करके मतलब किसी के यहाँ मजदूरी पे गई थी, वहाँ खेत से काम करके वापस आ रही थी करीब बारह बजे के आसपास। दिनेश बंजारा उसे ज़बरदस्ती एक खेत में बनी हुई टपरी पे लेके गए, वहाँ उसके साथ उसने खोटा काम किया। और ये उसके बाद में जो है सत्ताईस ग्यारह की ये घटना है, उसके साथ में खोटा काम किया था। फिर इस और धमकी दी थी कि अगर किसी को बताया तो बदनाम कर देगा करके, तो महिला डर गई। उसने इस बारे में फिर किसी से शिकायत नहीं की और अपने दिनचर्या में लगी रही। फिर दस चार दो हज़ार इक्कीस को शनिवार को रात को आठ बजे उसके पति बाहर गया हुआ था काम से शुक्ला उकला भरने के लिए। तब जो पुराना आरोपी है जिसके बारे में बताया मैंने आपको, दिनेश बंजारा, उसका छोटा भाई नन्नू, वो पिछले दरवाजे से महिला के घर में एंट्री करके और फिर उसके साथ में जो है वो ज़बरदस्ती उसने खोटा काम किया। और।
सेंधवा लोहार समाज के लोगों की सराहनीय पहल। सेंधवा सिविल अस्पताल में 10 जंबो ऑक्सीजन सिलेंडर दिए जाने के साथ ही उनके रिचार्ज का जिम्मा भी लिया। सिविल अस्पताल में आज लोहार समाज के फजलुद्दीन भुट्टो, सलीम जिंदरान, जावेद जिंदरान, तनवीर भुट्टो की ओर से 10 जंबो ऑक्सीजन सिलेंडर सिविल अस्पताल में दिए गए। इन्हें रिचार्ज करने की भी जिम्मेदारी ली है। फजलुद्दीन भुट्टो कहते हैं, इस वक्त देश सबसे पहले सबसे ज़्यादा ज़रूरत ऑक्सीजन की है। ऐसा सोचते हुए मैंने यह पहल की है और मैं लोगों से अपील करना चाहता हूं कि जो लोग भी इस काम से जुड़ना चाहते हैं वह जरूर जुड़े।
अभी देश में कोरोना संक्रमण चल रहा है, जिससे पूरे देश में ऑक्सीजन की कमी हो रही है, जिससे मृत्यु दर भी बढ़ रही है और इस वक्त हमें ऑक्सीजन की आवश्यकता बहुत ज़्यादा है। तो ऐसा इस सोचते हुए मैंने एडीएम महोदय और तहसीलदार साहब से आग्रह किया कि मैं निःशुल्क ऑक्सीजन सेवा देना चाहता हूँ साहब। सर ने उसको स्वीकार किया और ये ऑक्सीजन गैस भर कर मैंने यहाँ दी है और जब भी आवश्यकता पड़ेगी तो मैं ऑक्सीजन गैस रिचार्ज करवा के निःशुल्क देते रहूँगा।
बड़वानी, बसों के पहिए थमे, चालक परिचालकों की स्थिति खराब, कोरोना के चलते आर्थिक संकट से जूझ रहा स्टाफ। कोरोना काल के चलते एक बार फिर कई जिलों में लॉकडाउन लगाया गया है, जिसके चलते लोगों की आवाजाही जहां बंद है, वहीं बस संचालकों ने बसें खड़ी कर दी है, जिससे बस के स्टाफ, चालक, परिचालक और क्लीनरों के सामने रोजी रोटी का संकट आ खड़ा हो गया है। बसों के पहिए थम जाने के बाद आर्थिक रूप से चालक परिचालक जूझ रहे हैं। अगर स्थिति यही रही तो आने वाले दिनों में ये लोग भूखों मरने की स्थिति में आ जाएंगे।
किस बस पे चलते हो आप?
मैं मालविया ट्रेवल्स सेंधवा से अलीराजपुर।
बंद है अभी।
हाँ बंद है।
कब से बंद है?
ये लॉकडाउन से बंद है शनिवार से।
क्या लग रहा है आपको?
उम्मीदें तो अभी ऐसी लग नहीं रही है कि चालू हो पाएँगी।
पिछली बार भी काफ़ी आप लोगों ने विरोध भी करा, आंदोलन भी करा, लेकिन आपको कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा। इस बार क्या करेंगे?
हाँ उसका भी कुछ लाभ नहीं मिल पाया है।
इस बार क्या करेंगे?
करने को कुछ है ही नहीं, सरकार कोई सुनवाई करती नहीं है।
अभी घर खर्चे कैसा चल रहा है आपका?
कुछ नहीं है, बस जैसे तैसे धक रहा है।
वरला प्रभारी मंत्री प्रेम सिंह पटेल और जिला कलेक्टर शिवराज सिंह वर्मा द्वारा वरला स्वास्थ्य केंद्र का निरीक्षण किया गया। वरला में फिलहाल 10 बेड का कोविड सेंटर बनाया गया है। बलवाड़ी भाजपा मंडल अध्यक्ष राजेंद्र चौधरी द्वारा कोविड सेंटर में 12 जंबो ऑक्सीजन सिलेंडर भेंट किए गए। चौधरी का कहना है, वरला ग्रामीण अंचल स्थान है, इसे में यहाँ पर ऑक्सीजन की कमी ना पड़ जाए और ऑक्सीजन सिलेंडर की वर्तमान जरूरत को देखते हुए उन्होंने ऑक्सीजन से भरे हुए 12 जंबो सिलेंडर भेंट किए। चौधरी द्वारा ऑक्सीजन सिलेंडर दिए जाने पर कलेक्टर ने उनका आभार माना। वहीं बलवाड़ी अस्पताल में पिछले एक माह से डॉक्टर नहीं होने की समस्या से भी लोगों ने कलेक्टर को अवगत कराया तो कलेक्टर ने तुरंत डॉक्टर।